वागत है हमारे चैनल दुबाइ इंफो में बहुत सारे लोग यह पूछ रहे थे कि अगर हमने एक डोस लिया हुआ है वैक्सिनेशन का तो क्या हम दुबाइ आ सकते हैं तो इन सवाल का जवाब आसान है अगर आपने दोनों डोस नहीं भी लिया हुआ है तब भी आप दुब यह तो आप अगर कोविश लिया हुआ है या या ज्यवी वैक्सिन लिया हुआ है तो आप और शार्जा एरपोर्ट पे लैंड़ करना चाहते हैं या अब ज़ो व्युच्ट पर लैंड करना चाहते हैं तो आपको वैक्सिनेशन जरूरी है आपको आईसी एप के अंदर रिजिस्टर भी करना पड़ेगा लेकिन आप अगर दुबई एरपोर्ट आ रहे हैं तो आप वैक्सिनेशन सेटिफिकेट का जरूरत नहीं है लेकिन बहतर यह है कि आप आने से प या आप दुबई के अंदर रहते हैं जॉब सेच करने के लिए आवे हुए और आप अबुदाबी जा रहे हैं तो भी आपको वैक्सिनेशन का सेटिफिकेट का जरूरत पड़ सकता है क्योंकि अबुदाबी के अंदर आप कोई भी गवर्नमेंट आफिस में जाएंगे या बहुत सारे प्लेसिस में आपको ग्रीन पास चाहिए उसके लिए आपको वैक्सिनेशन सेटिफिकेट का होना जरूरी है और साथ में पी सी आर का होना जरूरी है तो ये दोनों चीजों की ज़रूरत पड़ सकती है आप दुबई आएंगे जॉब सेच करने के लिए आपको शार्जा जाना पड़ेगा अबुदा भी जाना पड़ेगा जहां पर भी इंटर्वी आपको जाना पड़ेगा तो उसी लिए आप आने से पहले यह हमारा एडवाइज है कि आप अगर इंडिया में हैं विजिट विज़ा पे आना चाहते हैं जॉब सेच के लिए तो को वेक्सिनेशन लगाता है कि आप दोनों में दोनों के आइंदर दोनों का भी अलोट है तो दोनों के साथ भी कि आप यहां पे पैक्सेरिशन सेटिफिकेट के साथ आ सकते हैं तो अमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा हमारे चैनल दुबाइ इन्फो को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे वीडियो को जाद स्यादा शेयर कीजिए थैंक्यू फर वाचिंग और वीडियो झाल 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